दोस्तों अगर आप एक Android ईज़र हो तो आपको Android में अपडेट्स के रिलेटर हमेसा प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं क्योंकि Android में आपको timely अपडेट्स देखने को नहीं मिलते हैं आपका smartphone brand आपको कभी नहीं बताता कि आपके smartphone में Android अपडेट्स आएगा नहीं आएगा या फिर अगर आपको अपडेट्स मिलेगा तो वो कब मिलेगा अगर आप भी ऐसे किसी problem को face करते हो या फिर आप जानना चाहते हो कि ऐसा क्यों होता है आपको Android के cases में अपडेट्स क्यों नहीं मिलते तो आप इस वीडियो को अंतेक देखते रहिए क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि आखिर आपको Android के case में अ दोस्तों Android अभी तक का सबसे versatile ecosystem है Android के case में आपको customization बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं और यही कारण है कि Android को customization का king कहा जाता है और साथ ही साथ आपको Android में options भी बहुत सारे मिलते हैं Android के case में brand options हो या फिर price options हो यह limitless हैं और यह सारे advantages हैं Android की लेकिन अगर updates की बात करू तो यही advantages updates के cases में disadvantages बन जाते हैं मतलब इनी updates के कारण आपको Android phones में updates मिलने में problem होती हैं और मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ आप वीडियो देखते रहे हैं आप भी समझ पाओगे दोस्तों Google हर साल Android का एक नया version launch करता है आज से दो साल पहले launch कियागा था Android Nogget उसके बाद है Android Oreo और जो अभी latest है वो है Android 9.0 जिसको की बोलते है Android Pie Android user से related एक data में आप से share करता हूँ उससे आप खुछ समझ पाओगे कि Android ecosystem में update की कितनी problem है जोस्तों अभी जितने भी Android smartphones हैं फूरे world में उसमें से 30% ऐसे smartphone है जिनमें की Android Nogget यूज हो रहा है 18% ऐसे smartphone है जिसमें की Android Oreo यू हो रहा है मतलब आप यह समझ लो कि जिस Android को एक साल पहले लॉंच किया गया है उस Android की रीच अभी तक 18% smartphone तक है मतलब Android Oreo के भी update अभी तक 100% Android smartphones तक नहीं पहुच पाएं और Android 9.0 जिसको की लॉंच हुए भी 2 या 3 मैने हो चुके हैं वो अभी तक 1% से भी कम smartphone तक पहुचे है इससे आप खुद समझ सकते हो कि Android में अपडेट की कितनी problem है दोस्तों Google जिस भी Android को develop करता है तो वो target करता है अपने Pixel Series के smartphone को Pixel Series के जिसने भी smartphone हैं फिर चाहे वो Pixel O, Pixel XL O, Pixel 2 O और या फिर Pixel 2 XL O इन सभी smartphone में आपको latest Android के updates Day 1 को देखने को मिलते हैं Day 1 का मतलब है कि जिस दिन Google latest Android launch करेगा, release करेगा उसी दिन Pixel Series के सारे smartphones में आपको update देखने को मिलता है और ऐसा इसलिए हो पाता है क्योंकि Google को पता है कि उनके Pixel Series के smartphone में कौन-कौन से hardware यूज़ किये गए हैं इसलिए best possible optimisation की जाती है और Android रिलीज कर दिया जाता है और इसी कारण से first day ही update मिल जाते है इस Pixel Series के smartphone को दोस्तों अब अगर बात करें दूसरे brands की फिर चाहे वो Samsung हो, Lenovo हो, Vivo हो या फिर कोई भी और brand जो की Android पे best है तो वो कभी भी stock Android का यूज़ नहीं करता है stock Android से मेरा मतलब है वो Android जो की Google के Pixel Series के smartphone में यूज़ हो रहा है stock Android से मतलब है कि वो pure Android जो की Google इन smartphone brands को provide करता है लेकिन ये smartphone brands stock Android का यूज़ नहीं करते हैं अपने smartphones में आप अगर देखना चाहते हो तो आप कभी भी Pixel Series के smartphone में अगर Android 8.1 यूज़ करोगे और उसको compare करोगे Xiaomi या फिर Samsung के किसी भी ऐसे smartphone में जिसमें की 8.1 Android यूज़ हो रहा है तो वहाँ पर आपको changes देखने को मिलेंगे फिर चाहे वो home screen में हो या फिर icons layout में हो दोनों smartphone में Android 8.1 ही यूज़ हो रहा है लेकिन फिर भी आपको changes देखने को मिलते हैं क्योंकि जितने भी smartphone brands है Google को छोड़के वो सारे stock Android के जगा custom skin का यूज़ करते हैं Android के उपन Custom skin का मतलब है कि Google जिस भी Android को provide करता है इन smartphone brands को उसके उपर ये Android smartphone brands उसमें changes करते हैं अपने अपने तरीके से हर smartphone brand की hardware अलग-अलग होती है किसी में एक तरीके का processor use होता है किसी में दूसरे तरीके का processor use होता है उसके हिसाब से software को optimize किया जाता है उसमें changes की जाती है तो basically आप ये सोचो कि जो भी Android Google के द्वारा provide किया जाता है उस पे ये Android smartphone brands उस पे एक अलग तरीके का layer चरहते हैं अपने convenience के हिसाब से उसी को बोलते है custom skin दोस्तों आप custom skin की अगर बात करों तो आपको color OS मिलता है Oppo के case में, Vivo के case में आपको देखने को मिलता है Funtouch OS, Samsung की अगर बात करों तो Samsung में आपको touchwiz देखने को मिलता है ये सारे बेष्ट है Android के उपर ही, लेकिन इसमें changes किये के हैं Samsung ने अपने तरीके से changes किये Android में, तो उसको बनाया touchwiz Oppo ने अपने तरीके से changes किये, तो उसको बनाया color OS Vivo ने अपने तरीके से changes किये, तो उसको बनाया fun touchwiz उसी तरह हर smartphone brand, Google के द्वारा जो भी Android प्रोवाइड किया जाता है उसमें changes करते हैं, और उसका एक custom skin तयार करते हैं जो कि Android के उपर का एक layer होता है अब जो भी आपको phone मिलता है, उसमें आपको Android को मिलेगा लेकिन साथी साथ, उस smartphone brand का वो custom skin चड़ाया हुआ मिलता है आपको Android, आपको pure Android नहीं मिलता है दोस्तों केस्टों केस्टों के मानने का पूरा तरीका बहुत ही ज़्यादा है ताइम टेकिंग क्रोसेसर और साथी साथ यह बहुत ही महनत का भी काम है क्योंकि वहाँ पे आपको Android पे बेस्ट एक parallel operating system develop करना होता है अगर OPPO के केस की बात करें तो अगर 8.1 उसको provide कर दिया जाता है तो उसके related उसी पे बेस्ट ColorOS का वही वर्जन पूरी तरीके से एक parallel operating system है और उसको develop करने में obvious सी बात है बहुत ज़्यादा time लगने वाला है अगर update ना मिलने की बात करूँ तो हर smartphone brand जो भी Android के case में होते हैं आपको वहाँ पे options बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं 6000 से लेके 6000 तक के आपको phone मिलते हैं और हर phone में अलग-अलग hardware यूज होता है और जो operating system आप अपने phone में use करते हो वो हर hardware के तरीके से उसको optimize किया जाता है मतलब अलग-अलग hardware के हिसाब से अलग-अलग operating system को optimize किया जाता है और इसी कारण से Android के updates मिलने में आपको बहुत ज़्यादा problem होती है अगर Xiaomi जैसे smartphone brand की बात करूँ तो आपको 5000, सारे 5000, फिर 6000 मतलब हर 55 के अंतराल पे आपको एक नया phone देखने को मिलता है और वो range आती है 50,000 तक तो उस बीच Xiaomi के पास 50 ऐस phone से जिसके लिए उसको software optimize करना है तो आप खुद सोचिए कि उसमें कितना time लगने वाला है तो जो तीसरी problem है वो ये है कि हर smartphone brand latest phone और जो premium smartphone से उस पे concentrate करते हैं तो अगर Samsung की बात करूँ तो Samsung का भी सारा द्यान Galaxy S9 और Note 9 पे है तो उस case में आपको इन दोनों software develop करने के लिए उतना time provide ही नहीं करता है इसलिए आपको update नहीं मिलता है दोस्तों अमीद आपको वीडियो पसंद आई होगी तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें और अपने दोस्तों से सेर करें अगर आपको वीडियो या फिर मेरे चैनल लेटर कोई भी डाउट हो, कोई सवाल हो, सुझा हो तो फ्लीज नीचे कमेंट करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्लीज सब्सक्राइब कर दें मैं आपके लिए रोजाना लेकर आता रहता हूँ